Hello friends, welcome to my YouTube channel. आज मैं आपको इस video में हींग के बेनिफिट्स के बारे में बताऊंगी। हींग कटु, तीक्ष्ण, पाचन और हृदय के लिए हितकारी है। यह रुचिकारक, वात कफ को दूर करने वाली, उदर संबंधी रोग, पेट की गैस और कृमियों को नष्ट करने वाली है। हींग के कुछ घरेलू नुस्खे हम आपको यहाँ बता रहे हैं। आगे बढ़ने से पहले अगर आपने मेरा चैनल subscribe नहीं किया है, प्लीज़ मेरे चैनल को subscribe कीजिए ताकि मेरी आने वाली लेटेस्ट वीडियो आप तक सबसे पहले पहुंच सके। चलिए वीडियो शुरू करते हैं। हींग के फ़ायदे। हींग, सौंठ और मुलैठी समान मात्रा में लेकर पीस लें, फिर शहद मिलाकर चने के बराबर गोलियां बना लें। भोजन के बाद एक गोली मुंह में रखकर दोनों वक्त चूसें, कब्ज से राहत मिलेगी। नंबर दो, दो चम्मच सरसों के तेल में एक ग्राम हींग, दो कली लहसुन और जरा सा सेंधा नमक भून लें। जब हींग जल जाए तो तेल को छान कर बोतल में भर लें। कान में दर्द या साएं साएं की आवाज़ होने पर दो दो बूंद तेल प्रतिदिन रात को कानों में डालें। प्रतिदिन एक सप्ताह तक ऐसा करने से कान का दर्द, खुश्की और साएं साएं की आवाज़ की शिकायत दूर हो जाती है। नंबर तीन, पेट में गैस हो गई हो, पेट फूल गया हो, पेट में दर्द हो रहा हो तो नाभि के आसपास और पेट पर हींग का लेप करने से थोड़े समय में ही आराम आ जाता है। नंबर चार, हींग, कपूर और आम की गुठली समान मात्रा में लेकर पुदीने के रस में पीसकर चने के बराबर गोलियां बना लें। चार चार घंटे के अंतराल पर यह गोली लेने पर हैजे में फ़ायदा होता है। नंबर पाँच, हींग को घी में भून लें, फिर काली मिर्च, वाइडिंग, कूट, सेंधा नमक और भुनी हुई हींग सभी समान मात्रा में लेकर कूट कर पीस कर बारीक चूर्ण बना कर रख लें। कुकर खांसी होने पर आधा से एक ग्राम की मात्रा में इस चूर्ण को शहद में मिलाकर दिन में तीन बार चाटें। यह चमत्कारी नुस्खा नुस्खा है। इससे एक सप्ताह में कुकुर खांसी से फ़ायदा मिलेगा। नंबर छः, हींग को पानी में उबालकर उस पानी से कुल्ले करने से दांत की पीड़ा दूर होती है। यदि दांत में पोल हो तो पोल में हींग भरने से दांत में कीड़े मर जाते हैं और दांत की पीड़ा दूर हो जाती है। नंबर सात, हींग, सेंधा नमक और घी 10-10 ग्राम लेकर 120 मिलीग्राम गोमूत्र में मिलाएं। फिर इसे आंच पर रखकर इतना पकाएं कि केवल घी बाकी रह जाए। यह घी घी पीने से मिर्गी रोग का शमन होता है। नंबर आठ, दस दस ग्राम हींग, काली मिर्च और कपूर व चार ग्राम अफीम लेकर अदरक के रस में छः घंटे तक घोटें। फिर एक एक रत्ती की गोलियाँ बनाएँ। एक से दो गोली दिन में तीन बार लेने से दस्त से छुटकारा मिलता है। नौ, बिच्छू के दंश मारने पर हींग को घिसकर दंश वाले स्थान पर लगाने से लाभ होता है। गिल्टी के दर्द में एक बीज निकाला हुआ मुनक्का लेकर उसमें दो ग्राम भुनी हींग मिलाकर चबाकर खाएँ, खा जाएँ। ऊपर से दो घूंट गर्म पानी पी लें। असर होते देर नहीं लगेगी। दूसरे दिन इस दवा की एक खुराक और ले लें, रोग हमेशा के लिए खत्म हो जाएगा। हींग और अफीम बराबर मात्रा में लेकर तिल के तेल या मोम व तिल में अच्छी तरह पीस लें और फेंट कर मल मलहम बना लें। इस मलहम को कंठमाला पर लगाने से कंठमाला पककर फूट जाता है और आराम मिलता है। घी में भुनी हुई हींग के साथ खाने से गर्भवती स्त्री को आने वाला चक्कर और शूल मिटता है। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें। बाय।